नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका इस व्यवसाई एवं वित्य शिक्षण भियान में मैं हूँ रुपिया, मेरा नाम है रूपा मैं लेकर आई हूँ आपके लिए उन्नती और विकास का रास्ता जिस पर चल कर आप अपनी जिन्दिगी मिला सकते हैं सकरात्मक बदलाव और मैं हूँ राजू, किसी भी तरह का व्यवसाई शुरू करने में हम जैसे लोगों के लिए उन्जी की कमी सबसे बड़ी समस्या होती है मैं अपने बास व्यवसाई के लिए बैंक से कर्ज लेने की सोच रहा हूँ पर समझ में नहीं आता कि बैंक हमें कर्ज देगी या नहीं कोई बात नहीं राजू, बैंक तो तुम्हारी जैसे मेहनती लोगों की मदद के लिए ही बनी है अपने व्यवसाई के लिए तुम बैंकिंग और गैर बैंकिंग दोनों तरह की संस्थाओं से कर्ज ले सकते हो सरकारी बैंकिंग संस्थाओं के उधारण है स्टेट बैंक आफ इंडिया, पंजाब नैशनल बैंक, बैंक आफ बडोधा आदी और निजिक शेत्र के बैंकों में HDFC बैंक, ICICI बैंक और कोटक महिंद्रा बैंक आती है इसके अलावा गैर बैंकिंग संस्थाओं भी तुम्हें कर्ज दे सकती है जिसमें बजाज फाइनस, टाटा कैपिटल फाइनस सर्विस, L&T Finance Limited जैसी संस्थाओं है इसके अलावा शेत्रिय ग्रामिन बैंक और सहकारी बैंकों से भी तुम्हें कर्ज मिल सकता है लेकिन कर्ज देने के लिए इस तरह की संस्थाओं बहुत कुछ देखती है जैसे जिसे कर्ज चाहिए वो कर्ज वापस करने की स्थिती में है की नहीं इसके लिए बैंक कर्ज लेने वालों की क्रेडिट रेटिंग पता करती है क्रेडिट रेटिंग? ये क्या होता है दीदी? क्रेडिट रेटिंग एक ऐसा मूल्यांकन है जिससे कोई व्यक्ति आर्थिक रूप से कितना मजबूत और अनुशासित है कितने तक का कर्ज जुकाने की एक्शमता रखता है पहले अगर कर्ज लिया तो समय पर वापस किया या नहीं उसका वित्तिय लेंदेन सही और अनुशासित है या नहीं और भी कई चीजे ग्रेडिट रेटिंग से पता चलती है लेकिन credit rating agency को हमारे बारे में कैसे पता चलता है इस देश के सभी सदसे bank और गैर banking संस्थान अपने ग्राहकों द्वारा लिये गए loan या फिर अन्ने लेंदेन civil जैसे credit rating agency के साथ साज़ा करते है इन संस्था के पास एक database होता है जिसमें सभी प्रकार के रिण और उसके मासिक किस्त एवं भुकतान करने वाली की जानकारी होती है इसमें नए रण के लिए दिये गए आवेदन एवं उनके अनुमोधन की जानकारी भी रहती है और यही जानकारी ही तुम्हारे civil score यानि credit rating का आधार बनती है TransUnion Civil Limited या Civil भारत की पहली credit information company है जिसे सामानने रोप से credit bureau भी कहा जाता है जो लोगों और संस्थाओं के कर्ज और credit card से संबंधित भुकतानों का record रखती है Civil score कर्ज लेने के आवेदन प्रक्रिया में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है जब भी हम कर्ज के लिए आवेदन करते हैं तो कर्ज देने वाले bank सबसे पहले आवेदक के credit score और credit report की जाँच करता है यदि credit score कम है तो कर्ज मिलने की संभावना कम होती है यदि credit score अधिक होता है तो कर्ज मिलने की संभावना ज्यादा होती है अच्छा दीदी पूंजी या नेट वर्थ भी बढ़ेगा और ये सारी जानकारी सिबिल या अन्य क्रेडिट रेटिंग एजिंसी के पास चली जाती है जहां से तुम्हारा सिबिल स्कोर निर्धारित होता है सिबिल जैसी कई अन्य संस्थाइं जो ग्राहक के लेंदेन की पूरी जानकारी रखती है और क्रेडिट स्कोर देती है जैसे क्रिसल सी आराई एस आई एल कैर सी ए आर इ इसरा आई सी आर ए जी दी दी लेकिन मैं तो बैंक को पैसे सबय पर वापस कर दूँगा फिर इसे क्रेडिट रेटिंग की क्या जरूरत है जानती हूं राजू लेकिन सभी तुम जैसे नहीं होते हैं कुछ ऐसे भी लोग होते हैं जो किसी वज़ा से कर्ज वापस नहीं कर पाते हैं अच्छा हाँ इसलिए बैंक इस बात को क्रेडिट रेटिंग द्वारा सुनिश्चित कर लेना चाहती है कि जिसको ये उधार दिया जा रहा है वो मूलधन और ब्याज की अदाइगी कर पाएगा या नहीं समझ गया दीदी इसका मतलब बैंक हमारे बारे में सब उपहले से जान लेना चाहती है बिलकुल एक सिबिल रिपोर्ट में कर्ज लेने वाले की सारी जानकारी होती है व्यक्तिगत जानकारी के अलावा उसने किस बैंक से कितना लोन लिया है वो कहां काम करता है और उसकी मासिक आये ये सब कुछ सिबिल रिपोर्ट में होता है अच्छा दीदी, कुछ और बताई है न क्रेडिट रेटिंग के बारे में? अच्छा, क्रेडिट रेटिंग तीन अंकों की एक संख्या होती है, जिसे कई पैमानों को ध्यान में रखकर बनाया जाता है. जितना बेहतर तुम्हारा क्रेडिट स्कोर होगा, उतनी ही बेहतर संभाव न होगी, तुम्हें बैंक से कर्ज मिलने की. 700 से उपर का क्रेडिट स्कोर अच्छा माना जाता है. कई बार हमें क्रेडिट स्कोर में माइनस वन मिलता है, जिसका मतलब है कि कर्ज लेने वाले का पिछला कोई रिकॉर्ड उपलब्ध नहीं है. अच्छा, तो दीदी ये बदाईए कि हम क्रेडिट डेटिंग को अच्छा कैसे रख सकते हैं? बहुत अच्छा सवाल है. देखो राजू, सबसे पहले अपने कर्ज के मासी किस्थ की भुपतान समय पर करो, बैंक के अन्ने लेन देन में भी समय पर भुपतान किया करो. दूसरी बात, एक साथ कई बैंकों में कर्ज के लिए आविदन मत करो. तो क्या दीदी, क्रेडिट रेटिंग को सुधारा भी जा सकता है? हाँ राजू. कैसी दीदी? ये सवाल भी बहुत अच्छा किया है. देखो राजू, सबसे पहले अपने लोन की EMI और क्रेडिट कार्ड के बिल्स या अन्ने बिल्स हमेशा नियत समय पर जमा करो. अगर कोई गलती होती है तो उसे सुधारने की कोशिश करो. अपने क्रेडिट यूटिलाइजेशन रेशियो यानी रिण उपियोग अनुपात को 30 से 40 प्रतिशत से नीचे रखो. रिण उपियोग अनुपात? हाँ राजू. मालो तुम्हारे पास एक क्रेडिट कार्ड है, जिसकी कुल क्रेडिट लिमिट एक लाग है. इसमें से कार्ड पर बकाया राशी 80,000 है. इसका मतलब आपका क्रेडिट उपियोग अनुपात 80 प्रतिशत है. यानी तुम क्रेडिट कार्ड पर बहुत आश्रित हो. ऐसा ना हो तो बहुत अच्छा. समझ गया दिदी, लेकिन मुझे अपनी क्रेडिट डेटिंग कैसे पता चलेगी? सिबिल की वेबसाइट से, जिसका पता है www.cibil.com. आओ, मैं तुम्हें बताती हूँ इसे कैसे चेक करते हैं. समझ गया दिदी, ये तो बहुत आसान है. अब मैं चलता हूँ अपनी क्रेडिट डेटिंग पता करने. कर्ज भी तो लेना है, वेबसाइश शुरू करने के लिए. आच्छा. आच्छा.